रेवाड़ी शहर में कोर्ट परिसर के गेट पर एक कार चालक 9 लाख रुपए कैश लेकर भाग गया। झज्जर जिले में रहने वाली युवती अपनी मां के साथ कैब बुक कर किसी काम से यहां आई थी। सूचना के बाद मौके पर पहुंची सेक्टर-3 चौकी पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी है। दरअसल झज्जर जिले की रहने वाली सपना नाम की एक युवती ने बताया कि उनके परिवार ने रेवाड़ी में जमीन खरीदी है। इस जमीन की बुधवार 28 फरवरी को रजिस्ट्री होनी थी। इसके लिए वह झज्जर जिले के ही रहने वाले ड्राइवर की कैब बुक कर यहां तहसील में आई थी। तहसील के बाद किसी कागजात के काम से सपना और उनकी मां दोनों कार में बैठे बैठकर कोर्ट में पहुंच गई। सपना ने बताया कि कार में रखे बैग में 9 लाख रुपए से ज़्यादा थे। इसके अलावा कुछ कागजात भी थे। वहीं अपनी मां को कोर्ट के बाहर ही कार में पैसों की निगरानी के लिए वह छोड़कर चली गई। सपना का आरोप है कि कार चालक ने शातिर तरीके से उसकी बुजुर्ग मां को चाय पीने के लिए नीचे कार से उतार दिया। उसकी मां जैसे ही कार से नीचे उतरी, आरोपी पैसे और कार लेकर फरार हो गया। करीब 15 मिनट बाद वह अपना काम निपटाकर वापस आई तो बाहर कार नहीं खड़ी हुई थी, जबकि उसकी मां पास में बैठी हुई थी। अक्सर वही इस कार चालक की कैब बुक करती थी। ऐसे में सपना ने पहले ये सोचा कि वो कहीं इधर-उधर गया होगा, लेकिन बार-बार फोन करने के बाद उसने कॉल रिसीव नहीं किया। कुछ देर बाद उसने अपना फोन स्विच ऑफ कर लिया। इसके बाद उसका शक और ज़्यादा गहरा गया। सपना ने तुरंत इसकी सूचना पुलिस कंट्रोल रूम को दी। सूचना के बाद सेक्टर-3 चौकी इंचार्ज अपनी टीम के साथ तुरंत मौके पर पहुंचे। पुलिस ने नाकाबंदी कर दी है, लेकिन अभी कार चालक का सुराग नहीं लग पाया है। पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी है।